प्राधियों के राजनी की करण का दुष्पोनाम पेड़ाना और कांधला जैसे कर्षबोने जेला है हिंदों को प्यापक पैमाने पर प्रताडिक करके यहां से प्लाइन करने के लिए मजबूर कर दिया गया था अप्राध और अप्राधियों की प्रती जिरो टॉर्ट उत्तर प्रदेश विदान्जबा चुनाओ 2022 में अब कुछी दिन बचे हैं ऐसे में तमाम राजजनेतिक पार्टियां उत्तर प्रदेश में सत्ता पाने की कोशिश में जोटी है सबी दलों की नेता लगाता रह लिया और जंद सभाए कर रहे है और इसी कड़ी में उत्तर प्रदेश के सत्ता में वापस आना चारे बीजेपी ने इसका जिमा मुक्य मंत्री योगी आदितनात को दिया है उन्होंने खुद इसके जिमादार एली है मुक्य मंत्री आज पर श्रमी उत्तर प्रदेश की दौरेपर है और इस दौरान मुक्य मंत्री योगी सबसे पहले शामली पहुंचे और मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ ने कई परियोचनाओं का लोकारफण और शिला नियास किया तो मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ ने पीडित परिवारों से वो परिवार जो परिशान थे, दबंगों से परिशान थे प्रताड़ी थोकर अपने घर को छोड़ने को मजबूर थे अपने घरों के बाहर लिखने को मजबूर थे कि ये मकान बिकाओ है उसके बाद चले गए थे 2017 में जब बीपीजेपी की सरकार है उसके बाद ये सब लोग जो आपस लोटे हैं कि उन सभी परिवार वालों से मुक्हि मंतरी योग आदितनात क roughly उनियां चीð सियम योग यादितनात कराक। नपौचे उन हिंदु परिवारों जिन्होंने बड़ते क्रा Ainकिव सब्सक्राइब करना चोड़ दिया था और हिंदु परिवारों का मुख्यमंत्री ने होस्ला बढ़ा है 2017 में जब मैं यहां आया था तब यहां के लोगों ने मांग की थी कि सुरक्षा की दृष्टी से यहां की चौकी के सुद्रडी करन और यहां पर पीएसी के एक बटालियन के स्थापना हो चौकी के सुद्रडी करन के कारवाई पहले ही हो चुकी थी और यहां पर पीएसी के एक बटालियन के स्थापना के कारवाई के लिए आज मैं सुएम यहां पर आया हूँ और कुछ उन परिवारों के साथ भी मैंने संबाद किया है जो पिछली सरकारों के राजनीति के अफराथी करण किस सिकार हुए थे उसमें से ज्यादातर परिवार वापस आ चुके हैं उनमें एक विश्वास जगा है और हमारी सरकार ने इस बात के लिए यहां के हरे उप परिवार को अस्वस्त किया है कि सरकार अपराध और अपराधियों के प्रती जिस जिरो टॉल्लेंस की नेती के तहट काड़े कर रही थी वह हमारी नेती नेती नेतार आगे भी चलेगी पेडित परिवार से मिले के अबाद मुख्यमंत्री योगी आदेथिनात ने कहा कि पेडित हिंदू है तो उनसे मिलना गुना है क्या 1990 के दसक के प्रारम में राजनीती के अपराधी करण और पेशिवर अपराधियों के राजनीती करण का दुस्परिणाम केराना और कांधला जैसे कस्वों ने जहला है यहाँ पर हिंदो ब्यापारी और पन्य हिंदो को ब्यापक पैमाने पर प्रताडित करके यहाँ से प्लाइन करने के लिए मजबूर कर दिया गया था देश के अंदर इस समाचार काफी सुर्खियों में भी था 2017 के बाद अपराध और अपराधियों की प्रती जुरो टॉल्लेंस की नीती के तहट सरकार ने जो कारवाई की थी उसके प्रणाम सुरूख इस कस्बे में सांती आई बहुत सारे परिवार वापस आए हैं सेम योगी अदित नाथ ने केराणा में वापस लोटे हिंदू परिवार वनों से मुलाकात की और हैं हर समब मदद का वरोसा दिया आप भी सुनिये मुखी मंतर योगी ने पीडित परिवार से क्याता आप लोग पर अपना शुरूट कर रहे हैं अपर ठीकर हैं इंवत से काम देखे हैं आप लोगी चीटां को बैक्ति को ठीक है अपना ये दुखत होती है लेकिन विवस्था ये परवटतन सीर है हमेशा दुखत घष्णा को बलाना चाहिए और नहीं चीज़ों को आगे बढ़ना चाहिए या इक न्याव विष्वास जगे का पूण और उसकी विष्वास के साथ आगे बढ़ना चाहिए हम लोग जब उन चीज़ों को लेकर पर करने का प्र्यास करेंगे तो फिर नहीं को पांकिनि योंगी जब हम लोग गलक दर्ष्टे से कुगराँदे हैं तो इसका पुस्वाइस वाटता है वहाद पर फिर्दोश लोगों को प्रताडित करने के मंदसा के साथ तीन चीजी किसाना वह भी वगता और विशाल पांडे जी मीडिया समवादाता हमारे साथ है विशाल मुख्यमंत्री योगी आदेतनाथ ने बहुत सारी बाते कहें आप प्रमुख बिंदू बदाएं जरूर की क्या-क्या मुख्यमंत्री ने कहें 2016 में इस मुलाकात के बाद योगी आदितनात ने कहा कि पहले जो डर का माहौल रहता था वो अब डर का माहौल नहीं है हमने जो वादा किया था उसे पूरा किया है कहीं न कहीं अपने सरकार की कानून विवस्था को लेकर योगी आदितनात ने जरूर यहाँ पर उस मुद्द जरूर करेगी और क्योंकि मुखमंत्री योगी आदेतनाथ ने कहा है कि वो पीडित परिवारों को मुआबजा भी देंगे और दोशियों के खिलाफ कारवाई भी करेंगे बीजेपी की निगाहें इस पूरे कैराना प्रकरण से पश्चमी उत्तरप्रदेश की विधानसभा सीटों पर है क्योंकि पश्चमी उपी मात्र कैराना शामली मुझफर नगरता की सीमित नहीं हो जाता है ये लगबग 136 विधानसभा सीटे इसमें आती है और अगर आप देखिए सहारनपूर से लेकर आगरा तक जो समिकरण बनते हैं राजनीतिक उनका एक जैसा असर पड़ता है चाए वो जाटों के वोट बैंक को लेकर बात कर लीजे या मुसलिम वोट बैंक को लेकर बात कर इसके जरीए बीजेपी ये जरूर चाहेगी कि जो उनका हिंदुत का एजन्डा है कानून विवस्था का जो एजन्डा है लेकिन विशाल सवाल ये है कि क्या इस मुद्दे का उतना प्रभाव इस बार हो पाया गए जितना 2017 में था क्योंकि तब वाके पलायन हो रहा था बाहर थे लोग लेकिन अब सरकार करें कि वापस आ गए हैं आज मुख्यमंतरिन परिवारों के बीच में थे तो क्या ये वा जादा दिखाई दे रही है वो है जातिये समिकरण और हर जिले में हर विदानसभा सीट पर सबकुछ इस बार का चुनाओ जातिये समिकरण के इर्दगिर्द ही दिखाई दे रहा है अगर पश्चमी यूपी की बात करें तो बीजेपी अपने पुराने वोट बैंक को साथ रखने की कोशिश पूरी तरह से कर रही है जिसमें जाट वोट बैंक है गोरजर है सैनी कश्चप जो वोट है इसे अपने साथ रखकर और पश्चमी यूपी के ब्रहमर वोट बैंक को लेकिन अगर हम विपक्ष की बात करें सपा और आरेलडी ये बीजेपी के इस वोट ब बैंक 2014 से लगातार रहा है तो इसलिए ये मुद्दे कितने हावी होंगे ये कहपाना अभी थोड़ा मुश्किल होगा लेकिन दोनों ही पार्टियों की तरफ से अपनी अपनी कोशिश की जा रही है कि जातिक आदार पर और समिकरों के आथार पर प्रयास हर कोई कर लेना च पोटिंग के थी वहाँ पर पीडितों से बात के थी तब लोगों ने क्या कुछ कहा था सुनें अगर दियो से लियाद में दे सकते हैं और नाम ले में तो फिर अपना चीना मुश्किल यहां सी नाम ले कियो हम ऐसे बैठे कुरसी पर आगा कोई ठूंग कर जागा यह सो पर सेंट से हैं कि बहुत लोग यहां जब परहसान होगे सेर सोड़ के चलेंगे परिसानी का परिस कि लोग यहां से पिजमी स्वाड़ें चलेंगे जो गाओं से यहां रहने के लिए जिए वहां पर प्रॉब्लम्स तो भाजाद होगी थी लाइफ कोई वैल्यू नहीं है वहां पर अभी हस्बंड के साथ में भी कई बार मारा पिट्टी हो चुकी है जैसे नहीं बैठने द अब आपको बताते हैं कि कैरणा है क्या और महा पर हुआ क्या था दरसल साल 2016 में कैरणा से हिंदूओं का पलायन हुआ था ये क्यूं हुआ था ये अब आपको बताते हैं तक्रीबन धाय सौ से ज़्यादा परिबार यहां से जाने को मजबूर थे अपने घरों को छोड़ने को मजबूर थे उन पर बताया जा रहा कि उनको बड़ा अत्याचार हुआ धंका गया उनको एक विशेश वर्ग पर आरो हुप लगे बीजेपी सांसाथ ने 346 परिवारों के सूची जारी की थी बीजेपी सांसाथ हुकम से यह सूची जारी की थी और बीजेपी ने विशेश वर्ग पर अत्याचार कारोप लगा साल 2017 में यूपी चुनाव में केराना एक बहुत बड़ा मुद्दा बना बहुत मसे 52 सीटे बीजेपी ने फिर जीती भी बीजेपी को जब सत्ता तक पहुचा है तो उसके बाद अब सरकार दावा कर रही है कि हमने पलाइन किये लोगों को भी वापस लेकर आ है और कानून डवस्ता बहतर हुए है अब जो अपराधी ना दंगर करने की सोच सकता है ना प